मौसम में बीते कुछ दिनों से काफ़ी बदलाव देखने को मिला है। वहीं अगर बात बिहार की की जाए, जहां फरवरी के शुरुआती दिनों से लेकर महीने की समाप्ति के बीच राज्यों में रुक रुक कर बारिश देखने को मिली है तो वहीं मार्च महीने में बारिश होने का सिलसिला जारी रहने की उम्मीद जताई गई है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि राज्यों में एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के बाद अधिकांश जिलों में 2 मार्च से 4 मार्च के बीच बारिश हो सकती है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने 2 से 3 मार्च के बीच सूबे के दक्षिण और उत्तर बिहार के कुछ जिलों में बारिश को लेकर येलो अलर्ट भी घोषित कर दिया है। वहीं जानकारों का कहना है कि इस समय पछेती sarson सहित सब्जी की फसलों में लाही कीट लगने की संभावना सबसे अधिक रहती है। आपको बता दें कि राजधानी पटना सहित अन्य जिलों में एक मार्च तक मौसम शुष्क रहेगा तो वहीं दो मार्च से चार मार्च के बीच पश्चिमी विक्षोभ की वजह से मौसम करवट ले सकता है। ऐसे में सबसे ज़्यादा नुकसान sarson की पछेती फसल को होने का लगाया जा रहा है। जानकारों का कहना है कि इस मौसम में लाही कीट के विस्तार होने की संभावना सबसे अधिक रहती है, जो कि फसल को नुकसान पहुंचा सकता है। साथ ही एमपी में अचानक मौसम के बदले मिजाज का असर भी फसलों पर दिखाई देने लगा है, जहां प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में गेहूं और चने की फसल बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से प्रभावित हो रही है तो वहीं दूसरी फसलों पर भी इसका नुकसान देखने को मिल रहा है। इसी के चलते राजधानी भोपाल और इंदौर के आसपास कुछ जिलों में फसल पर सीधा असर पड़ा है। आपको बता दें कि फसलों पर पड़े मौसम के प्रभाव के बाद अब अलग अलग जिलों में प्रशासन ने खराब फसलों के सर्वे का काम शुरू कर दिया है। इसी के चलते अधिकारी खेतों में पहुंचकर फसलों का हाल लेते नजर आ रहे हैं। साथ ही अब जल्द ही सर्वे पूरा कर किसानों को मुआवजा देने की प्रक्रिया तेज की जाएगी। दरअसल पिछले कुछ दिनों से खरगोन जिले के विभिन्न क्षेत्रों में हुई अतिवृष्टि और ओलावृष्टि से भी फसलों को काफी नुकसान होने की आशंका है। Bureau report, market times TV.